नमस्कार, KnockingNews डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। आज के तारीख में एक बड़ी विपत्ति, एक बड़ी आपदा हम सबके सिर पे आके खड़ी हो गई है और ये वो समय है जबकि हमको ये समझना पड़ेगा कि हम खुद को कैसे एजुकेट करें और इस खतरे से बचाएं। सबसे बड़ी मार पैसे की मार होती है और अगर आपके पैसे पे कोई हमला कर दे तो मामला खतरनाक हो सकता है। सब कुछ तो आपका अब हाथों में नहीं है, किसी एक अमूर्त दुनिया में है। वो आपकी स्क्रीन पर मूर्त होता है, आपके ईमेल में है, आपकी ड्राइव पे है या कहीं और है। आपके जीवन भर के फोटोग्राफ, आपके, आपके पूरी चिट्ठी पत्री, आपके प्रमाण पत्र, आपके बीमा की रसीद, आपके पीएफ के दस्तावेज, आपकी मार्कशीट और भी बहुत सारी चीज़ें वहीं कैद हैं। कोई डिजिटल लॉकर में रखा हुआ है, कोई कहीं और रखा हुआ है और उसके अलावा आपका पैसा भी अब इसी के अंदर बंद होता है। इस सब पे खतरा आके खड़ा हो गया है और जो भारत की जो सर्ट है, कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम, उसने चेतावनी दी है देश के लोगों को और संभल जाने को कहा है। लेकिन संभलेंगे आप तब ना जब आपको जानकारी होगी। तो मैं आज आपको ये बताने वाला हूं कि इससे संभलना कैसे है, क्या करें क्या ना करें, और उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये खतरा आता कैसे है। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारा upi id डिस्क्रिप्शन में है, उसके ज़रिए आप भुगतान कर सकते हैं। क्यूआर कोड भी आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा, वो भी आपकी भुगतान में मदद करेगा। और एक थैंक्स बटन होगा दिल के आकार का, जिस पे डॉलर बना हुआ है वीडियो के नीचे, उसे क्लिक करके भी आप छोटी राशि उसके ज़रिए दे सकते हैं। मैं अभी हाजिर हुआ। एक मालवेयर आया सोवा, और इसकी चेतावनी सर्ट ने दी है। और सर्ट ने ही नहीं दी है, अमेरिका की जो फेडरल साइबर सिक्योरिटी एजेंसी है उसने भी अपने देश के लोगों को अलर्ट किया है कि आप जो बैंकिंग वाली एप्लीकेशन चलाते हैं उस एप्लीकेशन से सावधान रहें, उसको इस्तेमाल करते हुए सावधान रहें, नहीं तो आपकी धन संपदा सारी चीज़ें जा सकती हैं।
इसके अलावा भारत में कुछ बैंक भी अपने ग्राहकों को ये चेतावनी दे रहे हैं। एचडीएफसी और आईडीबीआई बैंक ने इसकी चेतावनी दी है और कहा है कि हमारी जो एप्लीकेशंस हैं वो कहीं और से डाउनलोड ना करें। 200 से ज़्यादा क्रिप्टो और मोबाइल बैंकिंग की जो एप्लीकेशंस हैं उनको ये वाला वायरस सोवा अपने शिकंजे में ले चुका है और कब किसके मोबाइल में घुस जाए पता नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ पहले कि ये नुकसान कैसे पहुँचाता है, फिर आपको बताऊंगा इससे बचने का तरीका क्या है और उस दोनों से पहले ये बताऊंगा कि ये काम कैसे करता है। देखिए, आप और हम आज जिस दुनिया में हैं वो भले ही आप कमरे में बैठे हैं, भले ही आप दफ्तर में बैठे हैं, लेकिन उस समय आप पूरी दुनिया में कहाँ-कहाँ से जुड़े हुए हैं। आप अगर हिसाब जोड़ेंगे तो एक दिन में आप एक साथ दो चार सौ जगहों पर पूरी दुनिया की जुड़े रहते हैं। अब व्हाट्सएप पे आपके पास एक मैसेज आया, अमेजॉन दिवाली स्पेशल सेल, तीस रुपए में ढाई किलो वनस्पति। एक दूसरा आ गया प्रचंड हिंदू, कट्टर हिंदू ग्रुप के अंदर कि आप जो है वो फ्री में लाउड स्पीकर मिल रहा है आपको, ले लीजिए। चौथे पे आ गया अमेज़न पे मोबाइल पे सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट। अब वो जो व्हाट्सएप पे मैसेज आ रहा है ना, उसके अंदर आपके ये डिस्काउंट वो डिस्काउंट पचास तरह के डिस्काउंट पड़े हुए हैं। इसके अलावा अति उत्साही कुछ लोग उतार के आपको भेज देंगे, इतने दिन बाकी क्लिक करें और वो अंदर से हैप्पी दिवाली निकलेगा, उसमें उनका नाम लिखा होगा। फिर वो आप बीस लोगों को फॉरवर्ड करेंगे। इसी तरह से जो अमेजन ऐप वगैरह वाले जो आते हैं व्हाट्सएप, इनको आप खोलते हैं और खोलने के बाद में आप क्या करते हैं, वो आपसे नाम पूछता है सबसे पहले, पता वता पूछता है, आपसे जानकारियाँ ले लेता है और उन जानकारियों को लेने के बाद कहता है कि इसको और लोगों को फंसाओ, इसमें इतने लोगों को फॉरवर्ड करो। तो जो आदमी आपको फॉरवर्ड कर रहा है, समझ लीजिए बहुत ही स्वार्थी आदमी है और उसने अपना फ़ायदा लेने के लिए आपको फंसाया, मिला उसको भी कुछ नहीं होगा। लेकिन इस तरह से ये लोग लगातार फैलाते रहते हैं। तो फैलने से क्या होता है, भाई आ गया मैसेज, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता। होता क्या है कि इन पूरी प्रोसेस के बीच में आपको कई लिंक जो है वो क्लिक करने पड़ते हैं। इसी तरह के बहुत सारी चीज़ें आपको एसएमएस पे भी आती हैं। आपका बिजली का बिल, बिजली कट जाएगी, इस लिंक पे क्लिक करें। इतने रुपए की लॉटरी खुल गई, पहले आता था, अब उनको समझ में आ गया कि लॉटरी के चक्कर में लोग नहीं पड़ते हैं तो नहीं भेजते हैं। तो कोई भी एक इस तरह का एक फिशिंग मैसेज आता है जो आपको फंसाना चाहता है और उसके बहाने वो आपसे जानकारी ले लेता है और एक लिंक क्लिक करा लेता है। इसके अलावा एक चीज़ और भी हुई कि भैया ये फला फला सॉफ्टवेयर, ये ऐप है हमारे मोबाइल पे, चाहे वो आईओएस हो या आपका जो एंड्रॉयड हो, किसी पे भी कोई ऐप है। पता चला कि फ़ोटो खींचने की एक ऐप है या वीडियो एडिटिंग करने की एक ऐप है। वो ऐप जो है वो आपको चालीस रुपये में मिल रही है, पचास रुपये में मिल रही है प्ले स्टोर से। आपके किसी दोस्त ने कहा कि मेरे पास ले लेना, डंप पड़ा हुआ है, भेज दिया उसने आपको एपीके। अब आपने एपीके इंस्टॉल कर लिया, लेकिन यहीं से गड़बड़ी शुरू होती कि जब आपने या चाहे वो एपीके इंस्टॉल किया, चाहे वो लिंक से कुछ इंस्टॉल किया, जैसे ही आपके कंप्यूटर के अंदर वो लारी लप्पा लेके जो आया है, कंप्यूटर में भी आ सकता है, मोबाइल में भी आ सकता है, वो आपके मोबाइल में प्रवेश कर जाएगा। प्रवेश करने के बाद वो सॉफ्टवेयर सबसे पहला काम ये करेगा कि जहाँ से उसको भेजा गया है, जिसने डिजाइन करके छोड़ा है समाज में, उसके सर्वर पे आपके कंप्यूटर में कौन-कौन सी एप्लीकेशन है आपके मोबाइल में, और उन सब की जानकारी वहाँ भेज देगा। फिर उनके सर्वर में उन मोबाइल के जो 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 वर्जन मौजूद हैं, मान लीजिए एक, एक आपके बैंक का मोबाइल है तो उस बैंक का वहाँ पे अगर वर्जन मौजूद है तो वो उसकी डुप्लीकेट वहाँ पे फाइलें मौजूद हैं, और वो फाइलें वापस वो वहाँ से यहाँ भेजेगा। उन फाइलों को आपकी सारी एप्लीकेशंस के अंदर वो इंस्टॉल कर देगा, जैसे पेगासस था। लेकिन बात यहीं से नहीं रुकेगी। इसके अलावा वो क्या करेगा कि आपके अंदर जो आप की स्ट्रोक होते हैं और स्वाइप्स होते हैं, आपके स्वाइप्स क्या होते हैं, ऊपर दबाया, नीचे दबाया, यहाँ दबाया, वहाँ दबाया, इन सब चीज़ों को वो अपने अंदर रिकॉर्ड करता जाता है। इसी तरह से आपके की स्ट्रोक्स होते हैं उनको भी वो रिकॉर्ड, रिकॉर्ड करता जाता है। और इतना ही नहीं, जो आप टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन होता है, मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन होता है, किसी जगह पे आप डालोगे तो कहेगा कि भाई आपको एक ओटीपी भेजा है मैंने आपका ईमेल पे और एक ओटीपी भेजा है आपके मोबाइल पे, दोनों ओटीपी डालो, तो ये हो गया थ्री फैक्टर ऑथेंटिकेशन। तो आपको लगता है कि भाई ओटीपी आया है, मैंने ही ओटीपी डाला तो गड़बड़ का कोई गुंजाइश नहीं है। लेकिन अगर आपके मोबाइल के अंदर वो वायरस है तो आपकी उस हर गतिविधि को अपने पास रिकॉर्ड कर रहा है और रिकॉर्ड करने के बाद वो भेज रहा है। अब ये इसको रिकॉर्ड करने के बाद क्या करेगा, ये दो तरह के काम करेगा। जो आपकी फाइनेंशियल एप्लीकेशन है उनके ज़रिए, चूंकि उसके पास पासवर्ड आ गया आपका, वो आपके लिए ओटीपी भेज सकता है, ओटीपी ले सकता है और उसमें डाल सकता है। आप रात को सो रहे हैं और आपके बैंक के एप्लीकेशन में उसने पासवर्ड डाला, एक ओटीपी, क्योंकि पासवर्ड ही उसको पता लग गया, उसने ओटीपी भेजा, ओटीपी आया, वो भी इसमें डाल दिया सॉफ्टवेयर ने अपने आप, और पैसे उसको जहां ट्रांसफ़र करने वहां कर दिया। एक तो फ्रॉड ये हो रहा है। दूसरा, इसलिए जब भी आपको पता चले कि आपके अकाउंट से एक रुपया भी बगैर जानकारी के लिए इधर से उधर हुआ है, तुरंत बैंक को अलर्ट डिक्लेयर करें, बैंक से तुरंत बात करें, इमरजेंसी में बात करें कि ऐसा ऐसा मुझे दिख रहा है।
लेकिन कई बार ऐसे घबराहट में ना करें कि पता चला आपके पप्पू ने दो सौ रुपये की कोई चीज़ खरीद ली और आपने सब ब्लॉक करा दिया, आपको लगा ये दो सौ किसने खर्च किए। तो एक काम तो वो ये करता है, दूसरा काम करता है वो रैंसमवेयर का काम भी करता है। पता चला आपके ज़रूरी कागजात जितने भी हैं उन सबको वो बदल के अपनी एक अलग फाइल बना देगा। वैसलेटो फाइल बना दी उसने या कुछ और बना दिया, वो फाइल एक्सटेंशन भी अलग होगा। आपके फ़ोटोग्राफ्स हैं, आपके फैमिली फ़ोटोग्राफ्स हैं, अगर आप प्रोफेशनल फोटोग्राफर हैं तो आपके फ़ोटोग्राफ हैं, आपने पार्टी के फ़ोटो खींचे हैं, आपको क्लाइंट को देनी है, वो सब लेगा और उनको एनक्रिप्ट कर देगा। एनक्रिप्ट करना क्या होता है, आपके फ़ोटो को के ऊपर एक ताला लगा देगा, या समझिए कि उसके ऊपर एक ऐसी स्क्रिप्ट लगा देगा, आपकी हर चीज़ के ऊपर लेयर लेयर करता जाता है वो। पीछे आपका सॉफ्टवेयर होता है, ऊपर उसकी लेयर होती है। अब उसने इनक्रिप्ट कर दिया तो उसको दुनिया की कोई ताकत नहीं खोल सकती। और जब आप क्लिक करेंगे तो वहाँ से मैसेज आएगा कि इस फाइल को खोलना है तो यहाँ यहाँ संपर्क करो, खुल जाएगी। जब आप संपर्क करेंगे तो बताएगा इतना इतना पैसा आन दो, आपकी फाइल को हम खोल देंगे। और बहुत सारे रैंसमवेयर इसको कहलाता है, क्योंकि फिरौती मांग रहा है ना, तो इसको कहते हैं रैंसमवेयर। और जब वो आपकी रैंसमवेयर इन सारी चीज़ों को निकाल आपकी पैसे ले लेगा तो ज़रूरी नहीं है कि वो इसको खोल दे। ये नया वायरस नहीं है, 2021 में इसको अंडरग्राउंड मार्केट में पकड़ा गया था। और संक्षेप में बता दूं, ये की लॉगिंग करता है, कुकीज़ चुराता है आपके, इसके अलावा स्वैपिंग और जेस्चर को कॉपी करता है, स्क्रीनशॉट ले लेता है, डाटा एनक्रिप्ट करता है और पैसे मांग कर ही खोलता है और आपकी सारी चीज़ों की लिस्ट सब सर्वर को भेजता जाता है। अब आप बताइए, आप मुकदमा लड़ रहे हैं, आपके पास में सबूत हैं बहुत सारे, मोबाइल में ही हैं, रिकॉर्डिंग है, फंस गई। अब बड़ा सवाल ये आता है कि ये तो हुई समस्या, समाधान क्या हो? इसका जो समाधान सुझाया गया है बड़ा सिंपल समाधान है कि एक अच्छा सा एंटीवायरस अपने मोबाइल में हमेशा रखें, उसको अपडेट करते रहें, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करें वो आप प्रॉपर प्ले स्टोर से लेकर ही इंस्टॉल करें। कोई भी आपको डंप दे रहा है, कई लोग यूट्यूब पे वीडियो डालते हैं कि ये फ्री में कैसे करें, फ़लाँ एडिटिंग सॉफ्टवेयर फ्री में कैसे प्राप्त करें, वो उसका नीचे लिंक दे देते हैं। हो सकता है कि उस लिंक के ज़रिए आप जाएं, वो लिंक वो ही खेल कर दे आपका, क्योंकि जो एक्सटर्नल लिंक है यूट्यूब पे उसकी वो जिम्मेदारी नहीं लेता। कोई भी व्यक्ति अपनी वेबसाइट की लिंक दे सकता है और उस वेबसाइट पे उसको वायरस को रख सकता है। तो कोई भी मुफ्त की इस तरह की चीज़ें, खासतौर पे एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर, चाहे आप कंप्यूटर पे हों चाहे आप मोबाइल पे हों, कतई इस तरह से ग्रहण ना करें, पहली चीज़। और जब आप कर रहे हैं, कोई लिंक खोल रहे हैं और एक लिंक आपको दूसरी जगह, एक तो वो ताले का निशान आप ही देख ही लेते हैं, H T P P S S होना चाहिए, और उस कोई भी वेबसाइट होती है उसके पहले में H T P P S लिखा होना ज़रूरी है। और उसके बाद में जब वो आपको रीडायरेक्ट करता है, ये क्लिक करें वो क्लिक करें, जब दो तीन दो दूसरी पे उसने जैसे रीडायरेक्ट किया, तुरंत क्लोज कर दीजिए, क्योंकि वो आपको यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ करके और झट से फंसाने वाला है। और आप फ्री में, ड्राइवर के चक्कर में, आप इसके चक्कर में, उसके चक्कर में आप आ सकते हैं। तो क्या हुआ कि फ्री के जो सॉफ्टवेयर वहाँ से लेते हैं वो ना लें। मोबाइल पे कुछ भी इंस्टॉल करना है तो कोई एपीके जो है वो किसी से ट्रांसफ़र लेके नहीं इंस्टॉल करें। प्रॉपर प्ले स्टोर से ही उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करें। एपीके लेके बनाने में हो सकता है उसके अंदर कोई वायरस घुसा दे। तीसरा, ये स्पेशल धनतेरस ऑफ़र और ये सारे जो ऑफ़र वाले मैसेज आते हैं ना आपके पास में, सेल चल रही है और इसके साथ ये फ्री है, उसके साथ वो फ्री है, इसको बिल्कुल भी ना तो लिंक को खोलें ना किसी को फॉरवर्ड करें। ज़्यादातर इस तरह की लिंक दो ही काम करती हैं। अगर बहुत कम से कम हानिकारक हैं तो आपका प्राइवेसी डाटा ले लेंगी, अधिक हानिकारक हैं तो आपके अंदर वो ट्रोजन हॉर्स घुसा देंगी। अब ट्रोजन हॉर्स कहाँ से आया, ये भी एक शब्द आ गया, इसकी भी एक कहानी है, रोचक कहानी है, इसलिए बता देता हूँ। बहुत टेंशन हो गई होगी, इस कहानी से थोड़ा सा कम हो जाएगी। ट्रोजन हॉर्स जो है वो एक पुरानी कहानी है। मिस्र में दो राज्यों के बीच में युद्ध चल रहा था, ख़त्म ही ना हो, ख़त्म ही ना हो। तो एक जो पक्ष था उसमें, नामों पे जाऊंगा तो बोर हो जाएंगे आप, वो कौन सा देश था, वो कौन सा देश। तो उस पक्ष ने क्या किया कि ये कहा ठीक है जी, हम समर्पण कर रहे हैं, हम छोड़ के भाग रहे हैं मैदान, तुम ही जीत जाओ, और एज ए गिफ्ट आपको हम घोड़ा दे जा रहे हैं। एक लकड़ी का बड़ा सा घोड़ा था, हाथी से भी बड़ा घोड़ा, वो उन्होंने बनाया और वो वहाँ छोड़ दिया उनके किले के बाहर, क्योंकि वो उस किले के अंदर घुस ही नहीं पा रहे थे कि भैया ये घोड़े का गिफ्ट आप रख लो और हम भाग रहे हैं। अब ये लोग चौड़े हो गए, वाह हम युद्ध जीत गए, युद्ध जीत गए, जल्दी जल्दी यार, जोश में कहा वाह गिफ्ट में घोड़ा मिला है, घोड़े को अंदर ले जाओ। घोड़े को ले गए कहाँ, किले के अंदर। जब रात को सारे सैनिक खो गए, सो गए, तो उस घोड़े के अंदर से उसका दरवाज़ा खोला गया, उसके अंदर 40-50 सैनिक छिपे हुए थे। वो आए, किले का उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया और सारे के सारे दुश्मन आ गए और उन्होंने पूरे किले पे कब्जा कर लिया। तो ये जो हॉर्स था ना, और उस जगह के नाम से बना है ट्रोजन, तो ये ट्रोजन हॉर्स शब्द वहाँ से बना हुआ है। तो देखा, एक घोड़ा आया अंदर आपके, आप समझ रहे हैं गिफ्ट आया है, आप समझ रहे हैं एक के साथ एक फ्री है, फ्लिपकार्ट अमेजोन की सेल है, लेकिन उसके अंदर आया हुआ है बैठ के जासूस। वो चुपचाप बैठ जाता है आपके कंप्यूटर में आके, उस वक्त कुछ नहीं होता, फिर उसके बाद उठा के आपका डाटा भेजेगा, फिर उसकी एप्लीकेशन मंगाएगा और धीरे धीरे पंद्रह दिन बीस दिन बाद आपके कंप्यूटर पे कब्जा कर लेगा, आपके मोबाइल पे कब्जा कर लेगा। तो अब आप ट्रोजन हॉर्स की कहानी भी सुन समझ गए होंगे जिससे ये शब्द बना। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में ये अवेयरनेस ज़रूर लाएँ, वीडियो फॉरवर्ड करें कि भैया गलती से भी कोई अनजानी लिंक को बिल्कुल ना खोलें। और ख़ास तौर पे जिसको भी फंसाना होता है ना, आप चूहे को फंसाते हैं तो उसके अंदर रोटी का टुकड़ा लगा देते हैं, तो जिसको भी फंसाना होता है उसको कुछ मुफ्त में देने का लालच दिया जाता है, उसको कुछ लालच दिया जाता है। चूहे की दवा भी डालते हैं तो उसमें मिला देते हैं खाने पीने की चीज़ों में, मिठाई में, या कोई भी चीज़। जंगल में शिकारी आता है तो जाल बिछाता है, उसमें दाना डाल देता है। शेर चीते भी ऐसे ही पकड़े जाते हैं। क्या किया जाता है उसके लिए? वो लगा दिया जाता है, कटड़ा बांध दिया जाता है, जैसे ही वो जाता है दरवाज़ा बंद हो जाता है। तो लालच में ना आए, लालच में आएंगे, मुफ्त के चक्कर में फंसेंगे तो पकड़े जाएंगे। बहुत छोटी छोटी तीन सावधानियां हैं, लालच में ना आए, कोई भी अननोन सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल ना करें, अननोन सोर्स से कोई भी चीज़ ना लें और जो लिंक्स हैं उनको क्लिक करने से पहले दस बार सोच लें। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।